मुझे मेरा जिम trainer बड़े टाइम से बोल रहा है कि Pre-Workout की वर्कआउट से पहले गांजा पी लिया कर। वो काफ़ी टाइम से पी रहा है और बोलता है कि इससे उसको हेल्प मिलती है। फिर आगे लिखा है कि भैया कसम से बताऊंगा साला इतना मज़ा नहीं आया कभी ट्रेडमिल पे दौड़ने में जितना उस दिन आया। मैं थक जल्दी रहा था लेकिन मज़ा भी बहुत आ रहा था। <laughs> क्या मज़ा आ रहा था भाई, चांद सितारे दिखाई दे रहे थे क्या? ये ऐसा लग रहा था कि ब्रह्मांड के चक्कर काट रहे हो। और इंडिया में बता दूं कि जितने ये चिड़िया भाई की तरह लोग हैं जो वीडियो देख रहे हैं, भाई कहीं से भी इंस्पायर मत होना इस वीडियो से कि गांजा लेके वर्कआउट करना चाहिए। आपको बता दूं मैं, एनडीपीएस का एक्ट जा करके आप पढ़ो तो गांजा इलीगल है हमारी कंट्री में। It's not allowed for any kind of use. प्रणाम साथियों, कैसे हैं आप लोग? मुझे पता है मैं थोड़ा सा इनकंसिस्टेंट हो गया हूँ यूट्यूब को लेकर के, लेकिन चिंता मत करिए, मैं अपना बेस्ट दे रहा हूँ कि इसको रेगुलरली कर पाऊँ, ज़्यादा से ज़्यादा समय दे पाऊँ इसको। तो आज कुछ नया है जो हम करने वाले हैं। एक मेल आया मेरे पास, एक हमारे भाई का, और उस मेल का शीर्षक है गांजा। बहुत मज़ा आने वाला है क्योंकि मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि मतलब ऐसा ऐसा सब भी हो रहा है समाज में। एंड बाय the way, अगर आपको इस तरह का कंटेंट पसंद आ रहा है मेरे चैनल पर तो एक लाइक तो दबा ही दीजिए, और साथ ही साथ नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो जो भी है let's see, देखते हैं क्या है इसमें और बताते हैं आपको कहानी। तो ये मेल मुझे जिस बच्चे ने किया है, मैं उसका नाम और कहाँ का रहने वाला है वो सब रिवील नहीं करूँगा क्योंकि प्राइवेसी is important. और अगर आपके पास कोई ऐसी कहानी है तो आप भी मुझे मेल कर सकते हैं। instagram पे आप लोग भेजते रहते हैं, लेकिन instagram में क्या होता है ना कि इतने सारे हो जाते हैं कि पढ़ने में मुश्किल हो जाती है थोड़ी सी। तो मेल में थोड़ा मैं पढ़ लेता हूँ, तो आप business.satvikpandey@gmail.com मेरा मेल आईडी है, उस पर आप भेज दीजिए, मैं सारे मेल्स पढ़ता हूँ। तो क्योंकि हम इस भाई का असली नाम जो है वो लेने वाले नहीं हैं इस वीडियो में, तो आओ इनका नामकरण कर देते हैं, चिड़िया, चिड़िया नाम रख देते हैं इनका, ठीक है, चिड़िया भाई। तो मेल शुरू होता है, प्रणाम सात्विक भैया, कैसे हो आप? मैं बढ़िया हूँ चिड़िया भाई। मुझे आपको कुछ बताना है और पूछना भी है, अगर आप इससे रिलेटेड मेरी हेल्प हेल्प कर पाओ तो मुझे बहुत खुशी होगी। बिल्कुल, मुझे मेरा जिम trainer बड़े टाइम से बोल रहा है कि Pre-Workout की वर्कआउट से पहले गांजा पी लिया कर। वो काफ़ी टाइम से पी रहा है और बोलता है कि इससे उसको हेल्प मिलती है। <laughs> पहले मुझे बहुत बुरा लगता था ये सब देख करके, क्योंकि वो खुद भी पीता था और कुछ और लड़कों को भी पिलाता था। फिर एक दिन मैंने सोचा कि अगर वो बोल रहा है कि कुछ बेनिफिट होगा तो क्या पता सच में हो, इसलिए मैंने उसको बोला कि मुझे भी पिलाओ। क्यों भाई?
तुमको लगा बेनिफिट होगा, देखते हैं आगे बेनिफिट हुआ कितना कि नहीं हुआ। ये मेरा फर्स्ट टाइम था ऐसा कुछ ट्राई करने का, इसलिए मैं डरा भी था और थोड़ा एक्साइटेड भी था। मैंने कुछ यूट्यूबर्स का वीडियो भी सर्च करके देखा जो गांजा पी के वर्कआउट करते हैं। कौन से यूट्यूबर हैं भैया जो गांजा पी के वर्कआउट करते हैं? उन्हीं में से एक मुझे यूट्यूबर मिला मराइन, मराइन नाम का। उसने भी गांजा लेके वर्कआउट किया और उसको एज सच कुछ नहीं हुआ। तो ये सब देख के मैंने भी सोचा कि ट्राई कर लेता हूँ, क्या ही जा रहा है। तो मैंने उस बंदे का जिसकी ये बात कर रहा है मराइन, उसकी वीडियो देखी और मतलब क्या ही करते हैं यार ये अंग्रेज लौंडे। अब जब कंटेंट की कमी हो जाती है तो ऐसा भी नहीं हो जाना चाहिए कि चलो अब गांजा पी के वर्कआउट करके दिखाएं कैसा लग रहा है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, मेल पढ़ते हैं। ये मेरा पहली बार ही था तो मुझे कुछ आइडिया नहीं था कि कैसे होता है, क्या कैसे होता है। तो मैंने अपने trainer से ही बोला कि वो मुझे पिलाए। मुझे ये भी नहीं पता कि पहली बार में कितना पीना चाहिए, पर मुझे ऐसा लगा कि पहली बार के हिसाब से उसने बड़ा जॉइंट बना दिया मेरे लिए। जो भी हो वो मैं पूरा स्मोक कर गया। फिर उसके बाद मेरा मन ही नहीं किया उठने का। भाई गांजा पी के तुम क्या उम्मीद कर रहे हो? <laughs> बिल्कुल मन नहीं हो रहा था वर्कआउट करने का, लेकिन फिर भी trainer ने ज़बरदस्ती ट्रेडमिल पर चढ़ा दिया। क्या बात है trainer भाई, थोड़ा उसके बिना चढ़ा दो लोगों को तो वो और अच्छी बात होगी ना। फिर आगे लिखा है कि भैया कसम से बताऊंगा साला इतना मज़ा नहीं आया कभी ट्रेडमिल पे दौड़ने में जितना उस दिन आया। मैं थक जल्दी रहा था लेकिन मज़ा भी बहुत आ रहा था। <laughs> क्या मज़ा आ रहा था भाई, चांद सितारे दिखाई दे रहे थे क्या? ये ऐसा लग रहा था कि ब्रह्मांड के चक्कर काट रहे हो। उसके बाद मैंने शोल्डर प्रेस शुरू किए और मुझे नहीं पता चला कुछ भी, मैं मारता ही चला गया, दर्द ही नहीं हो रहा था। अब देखो जब आप थोड़ा सा हाई होते हो ना चिड़िया भाई, चिड़िया क्योंकि आप हाई हो, चिड़िया भाई जब आप हाई होते हो तो थोड़ा सा आप पेन इनसेंसिटिव हो जाते हो, आपको मालूम नहीं पड़ता दर्द का। ऐसा नहीं कि बिल्कुल नहीं मालूम पड़ता, बट हाँ थोड़ा सा आप पेन इनसेंसिटिव हो जाते हो। अब इसका एग्जाम्पल देता हूँ, कभी आप नशेड़ियों को देखो, नशेड़ियों को, रिक्शे वालों को देखो या उनको देखो जो दारू पी करके बेवड़े घूमते हैं सड़क पे, उनको पकड़ के आप मारते जाओ मारते जाओ, कितना कूट लो फिर उठ के खड़े हो जाएंगे। पर्सनल एक्सपीरियंस, कितना मारोगे उनको, जितना मार लोगे उठ के फिर खड़े हो जाएंगे। इसीलिए क्योंकि दर्द ही नहीं होता, दर्द होता है उनको अगले दिन। तो वही हमारे चिड़िया भाई कह रहे हैं कि मारते चले जाते थे, उनको दर्द नहीं होता था। मैं ये नहीं कहूँगा कि दर्द नहीं होता था, ये कहिए आप चिड़िया भाई के आपके सहने की क्षमता थोड़ी सी बढ़ गई थी उस टाइम फ्रेम में जब आप हाई थे आसमान में चिड़िया भाई। आगे लिखा है, थक के थोड़ा रुकता था फिर मारना चालू कर देता था। उस दिन मैं केवल शोल्डर प्रेस ही मारा।
अब देखो यार, मैं इस तरह का कोई काम करता नहीं हूँ और ना मैंने पास्ट में कभी किया है, ना आगे कभी करूँगा। मैं हमेशा बात करता हूँ इन सब चीज़ों के अगेंस्ट में, तो मुझे पर्सनल तो ऐसा एक्सपीरियंस नहीं है कि क्या फील होता है, क्यों फील होता है, लेकिन मैंने ऑब्जर्व बहुत लोगों को किया है। कई ऐसे लोग हैं बहुत क्लोजली जिनको मैं जानता हूँ या जिनके साथ उठना बैठना रहा है मेरा पास्ट में, तो उनको मैंने ऑब्जर्व किया कि जब इस तरह का कुछ वो ट्राई करते हैं तो एक ही काम वो करते चले जाते हैं। हंसते हैं तो हंसते रहेंगे, रोते हैं तो रोते रह जाते हैं। एक हमारी सोसाइटी में रहा करता था, वो होली वाले दिन उसने शायद भांग ले ली थी, सूर्य देख रहा था बैठ के, वो धूप देख रहा था, तो सूरज को देख रहा था। ऐसे ही एक को मैं जानता हूँ, वो ट्यूबलाइट देख रहा था बैठ करके, और देख देख ही जा रहा था मुंह खोल के इस तरह से। तो हाँ, मतलब मैंने ये चीज़ ऑब्जर्व किया कि ऐसा होता है। आगे लिखा है चिड़िया भाई ने कि फिर जब मैं उसके बाद घर आया तो मेरे फ्लैटमेट ने तीन टिफ़िन भर के प्याज पकौड़े बनाए थे, वो मैं सब खा गया। सबसे बड़ी बात, मुझे उसके बाद भी भूख लग रही थी। दो बीस वाले कुरकुरे के पैकेट भी रखे थे, मैंने उन्हें भी खा लिया, लेकिन भूख शांत नहीं हो रही थी। फिर मैंने सत, सत, अच्छा सत्तू को पानी में मिलाकर पी गया और मुझे नींद आ गई। सत्तू, ये बढ़िया चीज़ किया पहली बार भाई, सत्तू पियो यार, गांजा नहीं, सत्तू पियो। सत्तू मतलब पिया है तो बढ़िया चीज़ है, डाइजेशन के लिए अच्छा होता है, रिच इन प्रोटीन, पिया करो, सब लोग पिया करो। तो चिड़िया भाई, आप इतना कुछ खा पी इसलिए गए और आपकी भूख तब भी मर नहीं रही थी क्योंकि आप आउट थे, आपको मालूम ही नहीं पड़ रहा था। और जब आदमी गांजा पी लेता है तो कई बार मैंने भी ऑब्जर्व किया अपने कुछ दोस्तों के साथ ऐसा होता है, वो कोई मतलब स्नैक पकड़ते हैं तो खाते रह जाते हैं, या कुछ मतलब खाना भी मिलेगा तो भी खाते जाएंगे, खाते जाएंगे, खाते जाएंगे, भूख ख़त्म ही नहीं होगी। अब ये मत समझिएगा कि ये आपको कुछ बेनिफिट करेगा। अगर आप फैट लॉस पर हैं तो ये उल्टा आपको हार्म ही करेगा। अगर आप मसल बिल्डिंग पर भी हैं तो भी ये आपको बेनिफिट नहीं करेगा। अगर आप ओवर ईट करने लगोगे जितना आपका डेली कैलोरिक लिमिट है तो आपको फैट ही चढ़ेगा ना, आपका पेट निकलेगा उससे। That is not going to help you build muscle. वो जितना आप एक्स्ट्रा खाओगे वो एक्सेस फैट के रूप में ही आपकी बॉडी में लगेगा। अब मैंने कुछ इंटरनेशनल यूट्यूबर को फिर देखा, वो कह रहे थे कि अगर आप गेनिंग पर हो और you if you have difficulty eating food then you can try weed. कई यार मैंने सर पकड़ लिया यार अपना कसम से अंग्रेज यूट्यूबरों को देख के। मतलब अगर आप एनोरेक्सिक हो, आपसे खाना नहीं खाया जाता तो आप गांजा पियो ताकि खाना खा पाओ। भाई ऐसा क्यों कर रहे हो? अगर नहीं खा पा रहे खाना, एनोरेक्सिक हो तो उसका अलग सॉल्यूशन है। धीरे धीरे एपेटाइट बढ़ाओ, देखो आपके गट में कोई इश्यूज तो नहीं है, और तब भी नहीं हो रहा है, अगर आपको तब भी करना है तो you can go and buy a gainer. हज़ार दो हज़ार रुपये में गेनर आएगा, उसको पी करके अपनी कैलोरी इंटेक जो है वो पूरी करो। क्यों आपको नशे पत्ती में पड़ना है? अंग्रेज यूट्यूबरों को नॉलेज बहुत है, लेकिन कई बार ये लोग कुछ भी बोल जाते हैं।
अगले दिन मेरे शोल्डर्स में इतना दर्द हुआ जैसे पहले कभी हुआ ही नहीं। अब भाई ऑब्वियस सी बात है, आप एक दिन पूरा गांजा मार के आउट होके जाओगे और केवल केवल शोल्डर प्रेस मारोगे और पूरे टाइम वही मारते रहोगे तो वो तो ओवर ट्रेन कर दिया ना अपने अपने शोल्डर्स को, तो वो ऑब्वियस सी बात है दर्द तो होगा ही। अब ये मत सोचना इससे कुछ खास बेनिफिट होगा आपके ग्रोथ में ना। और कई लोगों को लग रहा होगा कि यार गांजा लेकर के तो आदमी आ, देखो कितना पुश कर दिया उसने अपने आप को, कितना सारा शोल्डर प्रेस मार दिया, तो ये तो मतलब पॉजिटिव डायरेक्शन में ले गया उस बंदे को। लेकिन आपको बता दूं, जब आप आउट होते हो इस तरह से, तो ये तो इस बंदे की चिड़िया भाई की किस्मत अच्छी थी कि ये बच गया। अभी ये आउट वाले माहौल में मान लो इसका मन करता कि अस्सी किलो लगा ले उस पर ओवरहेड प्रेस पे, कहे आज तो मैं इसे ही अस्सी किलो ही मारूंगा, आज मेरा मन कर रहा है, मतलब आज मार के रहूँगा, और कुछ होश है नहीं उसे, आउट है पूरा, क्या चल रहा है कुछ पता नहीं। और इसी में जोश जोश के चक्कर में अगर इंजरी इंजरी कुछ हो जाती तो आगे तो बहुत सफ़र करता ना वो। क्यों चिड़िया भाई, तुमसे भी कह रहा हूँ। तो वही मैं कह रहा हूँ चिड़िया भाई, तुम्हारी किस्मत अच्छी थी इसलिए तुम बच गए, इंजरी इंजरी नहीं हुई नशे में तुमको, ये जिम विम के वेट वेट उठाने में, नहीं तो क्या पता तुम आउट होके गिर ही जाओ, वेट तुम्हारे ऊपर ही गिर जाए, गॉड नोज। मुझे नहीं मालूम गंजेड़ियों नशेड़ियों की प्रवृत्ति कैसी होती है। चलिए कोई बात नहीं, आगे पढ़ते हैं क्या लिखा है चिड़िया भाई ने। तो मैंने तो मुझे ऐसा लगा कि ये मेरे लिए एक नया और एक्साइटिंग एक्सपीरियंस था और मुझे ये बेनिफिट करेगा। नहीं भाई, ऑल्दो trainer को ऐसा कुछ नहीं होता फील, बट मुझे हुआ। आपका क्या ओपिनियन है भैया? अब यार देखो, trainer को कुछ फील नहीं होता क्योंकि वो प्रो गंजेड़ी बन चुका होगा ना, वो काफ़ी टाइम से पीता आ रहा होगा, तो अब वो गांजा इंटॉलरेंट बन गया। वो इतने टाइम से पीता आ रहा होगा कि उसने अब गांजा के प्रति टॉलरेंस डेवलप कर ली और उसको चढ़ाने के लिए वो वाला हाई अब बहुत भारी लेवल का सामान मांगता है, तो इस वजह से नहीं होता होगा उसके साथ ऐसा कुछ। और मे भी ऐसा भी हो सकता है कि आपका पहली बार था इसलिए, या फिर जैसा आपने शुरुआत में बताया कि बड़ा जॉइंट बना के दे दिया आपके trainer ने। आप बात करोगे मेरे ओपिनियन की तो यार मैं तो यही कहूँगा कि अगर आपको जिम में अपने आप को पुश करना है और फोकस्ड रह के वर्कआउट करना है तो गांजा मत पियो, Pre-Workout पी लो। एक हज़ार रुपये का सप्लीमेंट आ जाता है, इतना महंगा गांजा खरीद के पियोगे और कितना कितना नुकसान करेगा आपको। मैं भी जब इंटरनेशनल यूट्यूब खोल के बैठा था गांजे को लेकर के, तो कई मुझे महाज्ञानी मिले कि बता रहे थे कि आप वीड स्मोक करोगे वर्कआउट से पहले तो आपको वैसोडाइलेशन में हेल्प करेगा। वैसोडाइलेशन क्या होता है? वैसोडाइलेशन मतलब होता है आपका जब नसों में ब्लड को कैरी करने की क्षमता, जो नसें चौड़ी हो जाती हैं, ब्लड को कैरी करने की कैपेसिटी बढ़ जाती है, अच्छी हो जाती है, ब्लड फ्लो इंक्रीज हो जाता है, तो उसको कहते हैं वैसोडाइलेशन। मैंने कहा कैसे बेवकूफ़ हैं साले अंग्रेज कि वैसोडाइलेशन में तो आपका आपको सिट्रुलिन मैलेट भी हेल्प करेगा, उसके बारे में नहीं बता पा रहे थे।
आप सिट्रुलिन मैलेट वाला कोई प्री वर्कआउट देखो जिसमें हो, ठीक ठाक डोज में कैफीन हो, ताकि कुछ लोग ये भी कहते हैं कि गांजा कॉन्सेंट्रेट करने में हेल्प करता है, तो भाई ये सब सही मात्रा में कैफीन रहेगा, सिट्रुलिन मैलेट रहेंगे तो आप पंप भी अच्छा आएगा और आप कॉन्सेंट्रेट भी कर पाओगे अच्छे से। ये क्या बात हुई कि गांजा मार लो? अगर आपको मान लो पाँच परसेंट जिम में बेनिफिट भी मिल रहा है तो उसके साथ कितने सारे कॉन्सिक्वेंसेज आ रहे हैं आप ये भी तो देखो। लॉन्ग रन में अगर आप देखोगे गांजा पीने को तो कितने रेस्पिरेटरी इश्यूज होते हैं लोगों को, सांस लेने में तकलीफें हो जाती हैं, लंग्स की प्रॉब्लम हो जाती है तरह तरह की। और जो लोग कहते हैं कि भाई मोमेंट इंजॉय करने में हेल्प करता है गांजा उनको, तो मैं बताऊं वो लोग कौन है? They are bloody weak people. अगर आपको एक्सटर्नल उसकी ज़रूरत पड़ रही है ना मोमेंट में रहने के लिए, मतलब आप बहुत वीक हो। अपने आप को इस काबिल बनाओ कि प्रोडक्टिव रहते समय, है ना, आउट दिमाग के साथ नहीं, प्रोडक्टिव रहते समय इस मोमेंट में होश में बैठे आपको मज़ा आ रहा हो, बिल्कुल मेरी तरह। उसको कहते हैं कि हाँ आपने लाइफ में सच में कुछ उखाड़ा है। अगर आपको खुश रहने के लिए या मोमेंट में रहने के लिए एक्सटर्नल चीज़ की ज़रूरत पड़ रही है तो इससे बुरा तो कुछ हो ही नहीं सकता ना। This is pathetic. मतलब इसका मतलब तो आप खुद में कुछ है ही नहीं। हर चीज़ के लिए आपको सहारा चाहिए, इवन खुश रहने के लिए भी, मोमेंट में रहने के लिए भी। अब ये जो आपको हाई वाली फीलिंग लाता ना, ये एक केमिकल होता है टीएचसी करके, जो केमिकल लोचा करता है, टेट्रा टेट्राहाइड्रो कैनाबिनॉल, अगर मैं सही बोल रहा हूँ तो। तो इसका बहुत बड़ा रोल रहता है। और मैंने अंग्रेज मीडिया में, अंग्रेज फिटनेस यूट्यूब में ये भी देखा कि गांजा को प्री वर्कआउट के साथ ले रहे हैं, विद प्री वर्कआउट का अलग मतलब फॉलो करने वाले लोग हैं और विदाउट प्री वर्कआउट अलग फॉलो करने वाले लोग हैं। मतलब क्या कर रहे हो? और इंडिया में बता दूं कि जितने ये चिड़िया भाई की तरह लोग हैं जो वीडियो देख रहे हैं, भाई कहीं से भी इंस्पायर मत होना इस वीडियो से कि गांजा लेके वर्कआउट करना चाहिए। आपको बता दूं मैं, एनडीपीएस का एक्ट जा करके आप पढ़ो तो गांजा इलीगल है हमारी कंट्री में, it's not allowed for any kind of use. यार मुझे सच बताऊं तो बहुत दुख होता है ये सब देख करके कि ये क्या कर रहा है हमारा यूथ। मुझे नहीं मालूम कि ये चिड़िया भाई की एज क्या है, बट अगर वो बच्चे हैं, नाबालिग हैं और तब ऐसा कुछ कर रहे हैं, तब तो ये बहुत ख़राब बात है और आपको थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है। क्योंकि अगर आप माँ बाप के पैसे से ये सब कर रहे हैं तो not good. आप थोड़ा पैसा खर्च करो, प्री वर्कआउट लाओ, उसको पियो, तब जाके वर्कआउट करो जिम में। और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आप बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो रहे हो इस तरह के लोगों से, तो मैं ये कहूँगा कि बदल दो भाई अपना जिम। इंडिया में जिम की कमी नहीं है, थोड़ा पैसा ज़्यादा दो, कायदे के जिम में जाओ, जहाँ कम से कम ये सब तो नौटंकी आपको नहीं मिलेगी। आपने मेरा ओपिनियन पूछने के लिए मुझे मेल किया ना, तो मेरा ओपिनियन यही है कि this is not good for you. हाँ, कुछ अंग्रेज मीडिया में लोग बोलेंगे कि ये इसके ये बेनिफिट हैं, ये बेनिफिट हैं, हैं बेनिफिट, लेकिन अभी आपके लिए नहीं है। और जिम के साथ तो बिल्कुल नहीं, because gym and नशा पत्ती do not go hand in hand.
जिम जाता है आपका, हेल्थ एंड फिटनेस जाता है इस रास्ते और ये सब जाता है इस रास्ते। They are not interlinked. आप ये भी तो देखिए, वो अगर पाँच परसेंट आपको बेनिफिट दे रहा है तो आपसे कितना कुछ ले भी रहा है, उसके चलते आपका मोमेंट ले ले रहा है, आपके ग्राइंड करने के विल, जो लोगों में सेंस ऑफ अचीवमेंट होता है, कुछ काम करके जो मिलता है वो आपको पीने से ही मिल जाएगा, तो आप काम क्यों करोगे? तो अगर आप सिग्मा मेल हो जो ग्राइंड करके ऊपर जाने में विश्वास रखता है, तो आपको तुरंत बीटा मेल बना देगा। पियो, पड़े रहो गांजा, कुछ करने की इच्छा ही नहीं ज़िंदगी में, क्योंकि सब मिल रहा है। वो जो जो फील जो आती है कुछ अचीव करने वाली, जो प्राइड मिलती है, वो तो आपको बैठे बैठे मिल जा रही है ना। सो एनीवेज, ये था मेरा ओपिनियन। बच्चे लोग दूर रहो इन सब चीज़ों से और ऐसा कुछ मत ट्राई करो। और क्योंकि इलीगल है ही, किस दिन पकड़ा गया तो लंबा अंदर जाओगे, और ये सब करने आप नहीं आए हो। अपने काम से मतलब रखो, फोकस्ड रहो, आगे बढ़ो लाइफ में, स्वस्थ रहो, सुखी रहो, खुद भी सुखी रहो और अपने अराउंड जो लोग हैं, अपना परिवार है, गर्लफ्रेंड है, बॉयफ्रेंड है, जो भी है, उसको भी सुखी रखो। ठीक है, तो यहीं तक थी वीडियो। अगर इस तरह का कंटेंट, ये कुछ नया था, आ, बंदे ने मेल किया चिड़िया भाई ने, मैंने सोचा लाओ इस पर बात की जाए थोड़ी सी। अगर आपको पसंद आया तो आप कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक तो ज़रूर करिए और शेयर भी करिए जो आपके नशेड़ी मित्र हैं उनके साथ। ठीक है, बाय बाय।
Yo, Petey.